ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको holika dahan वाले दिन के कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिनके करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। साथ ही इस दिन शिवलिंग पर कुछ ऐसी चीज़ें चढ़ानी है जिसके चढ़ाने से आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। होली का पर्व बहुत बड़ा पर्व होता है। holika dahan के दिन जो व्यक्ति भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, भगवान शिव की पूजा करते हैं और साथ ही holika dahan में कुछ चीज़ें डाल देते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। होली का पर्व बहुत बड़ा पर्व होता है। holika dahan के समय होली जल रही हो तो सात परिक्रमा होली की देनी चाहिए। साथ ही सात बतासे और प्रत्येक बतासे में दो दो लौंग डाल करके हर परिक्रमा पे एक एक बतासा आप holika dahan में डालते जाएं। साथ ही दो फल और दो बूंदी के लड्डू लेकर के बूंदी के लड्डू पर लाल चंदन का टीका लगा करके आपको holika dahan में डाल देना चाहिए। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। holika dahan के दिन जो व्यक्ति यह उपाय करते हैं उनको विशेष लाभ मिलता है। holika dahan के समय पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के वहां पर एक लड्डू रखें और सात परिक्रमा लगाएं। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। एक पात्र में दही लें और उसमें आपको थोड़ा सा सिंदूर डाल देना है साइड में। साथ ही दही के अंदर आपको ग्यारह चावल के दाने भी डाल देने हैं और यह दही का पात्र घर के मेन दरवाजे से उतार करके पीपल वृक्ष के नीचे रख देना चाहिए। इससे हर प्रकार की व्याधाएं दूर हो जाती हैं। holika dahan की राख ला करके घर में रखनी चाहिए और उससे टीका लगाना चाहिए। दोस्तों, इस दिन शिवलिंग पर कुछ चीज़ें चढ़ानी चाहिए। देखो, सबसे पहला है, इस दिन शिवलिंग पर आपको ग्यारह गेहूं के दाने और ग्यारह चावल के दाने चढ़ाने चाहिए। इस दिन शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएं। प्रत्येक बेलपत्र पर चंदन का और घी का टीका लगा करके थोड़ा सा चंदन लगाएं, पीला चंदन और थोड़ा सा घी लगाएं और यह शिवलिंग पर समर्पित कर दें। साथ ही holika dahan के दिन आपको इकतीस मूंग के दाने, इकतीस मूंग के दाने शिवलिंग पर चढ़ाएं और साथ ही ग्यारह मूंग के दाने नंदी जी के सामने चढ़ाने चाहिए। इस दिन धतूरे का फल, धतूरे का फल भगवान शिव को चढ़ाएं, गेहूं की बाली भी शिवलिंग पर चढ़ाएं। इस दिन गाय के दूध से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए और इस दिन खीर का प्रसाद या चूरमे का प्रसाद शिवलिंग पर समर्पित करना चाहिए। इस दिन सत्यनारायण भगवान के सामने खीर का प्रसाद और दो केले रखें, सत्यनारायण भगवान की कथा करें और वह प्रसाद खा लेना चाहिए। holika dahan में गेहूं की बाल भून करके खानी चाहिए। इससे शरीर स्वस्थ होता है, हर मनोकामना पूरी हो जाती है।
एक मुट्ठी चावल और उसमें गोमती चक्र रख करके घर के मेन दरवाजे सात बार उसार के holika dahan में डाल देना चाहिए। इससे घर की व्याधाएँ दूर हो जाती हैं। तो holika dahan वाले दिन आप ये उपाय ज़रूर करें, क्योंकि इस दिन बड़ी पूर्णमासी है। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।